तो यहां पे स्टडी टेबल वगएरा था इस कार में और इस कार में यह साहिल की कार है इससे आपको नहीं मिलवाया जूंकि इतना इससे मैंने आपको मिलाना था यह गाडी में समान पूरा नहीं जा पाया एक देख सकते हैं आप कैसे समान गेल रहा है बड़ा रीजन एक फ् देख रहे हैं डेली उब्जरवर्स और में उप्रनम नंदा तो फ्रेंड्स काफी टाइम से आपने जैसे देखा कार्स बाइक कार बाइक ही चल रहा है बट अब मैंने आपके लिए हटके सोचा है कि आपको अपना लाइश्टाइल दिखाया जाए आपको अपनी डे अबूध-थार बाइब अब करी खा Oops आज का दिना अब फ्लैट शिफ्ट कर रहे हैं अभी कॉलिज के पास रहते थे तो अब घारे दिखाते हैं ऐहां फस्ट व्लॉग में तो आप मेरा आ नियू-टेख है तो आज की जो मेरी पिर्ष्ट डे व्लॉग है उसके अंदर कुछ लगा कौन सा रून लिया जाए और क्या मतलब अडिशन करे जाए क्या मौडिफिकेशन करी जाए रून के अंतर तो फ्रेंट्स कुछ ऐसा था हमारा पुराना फ्लैट आप देख सकते हैं यह अमारी लॉबी थी और यहां पर हमने अपना शूरैक रखा हुआ था यहां हमारे साहिल जी है साहिल भाई क्या हाल है आपके राम राम बोल दीजिए भाईयों को और यह हमारे तुछार कटारा जी यह देखिए अखिल जी सब बढ़िया कि अभी किछन साफ हो रही है किछन वी हम पूरा पैक कर रहे हैं सेलेंडर वगएर उठा लिए एक पैक हमने प बूट गया हुए आप बैक सब्सक्राइब देख सकते हैं अब अब आपको न्यू फ्लाट भी दिखाएंगे और यह दूसरा भूम आप देख सकते हैं यहां पे तुषार का बेट था और यहां पे साहिल का बेट था साहिल का बेट ने फ्लैट में शिफ्ट हो चुका है औ कुछ. आपको न्यू फ्लैट भी दिखाएंके और उद भी आपको दिखाएंगे कौका थासरा का यहां पे कपड़े वग्यार सुकाने का साधन था भाकी वाश रोम एप निरा एक वाश रोम यहां था रिутств ह०ू करेंगे हम इस फ्लैट मेस्नधाुन चेसे आपको मिलाएं आपको दिखाएंगे जरूर देखना तो फैंबली हमारा जो बड़ा-बड़ा समान था जैसे बेड हो गया फ्रिज हो गया यह सब हो गया अलमीरा वगरा होगी वह सब हमने एक पोर्टर के थ्रू फ्लैट में शिफ्ट करा दिया बाकि छोटा-छोटा जो समान है जैसी कि अपना डेली व्लॉगिंग का वो नहीं था और यह मेरी अपनी थार जो कि जे के नंबर है पुने में चल रही है अब आगे देखते हैं आगे आगे आप देख सकते हैं एकदम फुल होगया हुआ है बट हम फिर फिर करेंगे कि कुछ समान इसमें आज तो तब तक यह देखिए थार में भी पुरी फिटिंग चल रही है अब उसको आगे से खुला हुआ है राम से पगड़ना क्यों हो गया है अब आपको फ्रेंट से दिखा देते हैं कि क्या कुछ आगे देख सकते हैं आप यह साहिल खुला हुआ है इसको द्यान से रखना ठ तो फ्रेंट्स यह है वो जिससे मैंने आपको मिलाना था यह मीट इस क्यूटी जर्मन शेफ़र्ड जो की एश है यह भी सेवन मंथ का बट जब यह वन मंथ का था तब से हमारे साथ ही है तो काफी अटेटमेंट हो गी है इसके साथ बहुत ही एनर्जेटिक सा है यह और बेकरार डॉग रहता है तो फ्रेंट्स दो गाड़ी में समान पूरा नहीं जा पाया एक स्कूर्टी में जा रहे है अक्षिल को देख सकते आप यह उदर तक जाएंगे तो अब हम कार्स निकालते हैं और हम भी चलते हैं अपने न्यू फ्लाइट की तरफ है तो फ्रेंट् समानी से लिए हमने सोचा की एक रांड ओर लगाया जाए अभी फुल समानी आया बड एंग रांड ओर लगेगा यह Boston स्विफ्ट गूर लगेगी अभी फिलाल थार से सारा जितना समान जास का तो आपने मनें जाड़ा ता से फुलार समान मुझे लिगते की ठीखर गया देख सकते हैं को दिखाने की कोशिश करते हैं रोहन मदुर्वन तो बहुत ही बड़िया हिस्टम है आपको इसमा तुम सब दिखाएंगे इसके उटिकार इसको फ्लैट नॉमबर बताना है एक पूर एंट्री होगी तो फ्रेंट्स कुछ ऐसी पार्किंग बहुत बड़ा रीजन एक फ्लैट चेंज करने का यह पार्किंग भी था विकॉस ब्लैक कलर की कार रोज ही गंदी हो जाती थी तो एक पार्किंग की जुरूरत थी दोनों कार्स को तो फाइनली हमें वो फ्लैट भी मिल गया जिसके अंदर आपको पार्किंग मिलेगी अपनी इंडिविज्वाब आप देख सकते हैं यह मारा फ्लैट नमबर है और हमारी पार्किंग यहाँ पर अराम से अपनी कार पार्क करेंगे और अपना सारा समान निकालेंगे तो फ्रेंड सब समान निकल चुक है अभी देख सकते हैं आप काफी डिफिकल्टी से आया है तो यह हमारी पार्किंग जैसे आपको मैंने बताया प्राइबेट पार्किंग मिलेगी यहां पर फ्लैट नंबर लिखा हुए है तो यह इस फ्लैट की पार्किंग है कितना समान आ यहां से निकल चुका है आपको थोड़ा दिखाते हैं फ्लैट की लुक दिखाते हैं बाकी तो आपको पुरा एक व्लॉग मिलेगा फ्लैट के ऊपर बट फिलाल आप देख सकते हैं इसके चोटे मोटे क्लिप्स तो फ्रेंड्स कुछ ऐसी है हमारी फिर्स्ट लुक फ्लैट की देख सकते हैं आप फ्लैट नंबर भी आपको डिस्क्लोज कर देते हैं क्योंकि इतने बड़े यूट्यूबर हम हुए निया कि इसको छुपाएंगे तो यह हमारी लॉबी है एक हमारा यहां पे सोफा कम बै लग रही है कि आपको यह किचन दिखा देपे हमें एक बाद कि हमारा फ्रीज शिफ्ट होगे जैसे मैंने आपको बढ़ा था कि हमारा फ्रीज और बेड़ वगरा पहले शिफ्ट होगे थे इनसे आप नहीं मिले हैं निकुच भाई क्या हाल है कुछ नहीं होता यहां पर को कोईंट वाइफाइ पहले हमें लोगों के फ्लैट में जाके वीडियो अपलोड करनी पड़ती इसलिए भी लेट होती थी वन आफ रीजन वास दिस इस आर वाश मेशन फॉलवड़ बाइवाश रूम और यह हमारा रूम है आप देख सकते हैं कितना बढ़ी है वैसे तो हम प्रूम का सबसे बढ़िया जो पार्ट है वह यह इसकी बाल के नहीं आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लूक है और इसकी आप पूरी सराउंडिंग देखें यहाँ पर बैठने का तो मज़ा ही आ जाता होगा आप देख सकते हैं आपको पूरा दिखाया जाएगा एक व आपने बार्ट बैठने का सोचा और अखिल जी का तो लगी कहना है पाला दू स्नैप्चैट यह देख सकते हैं बिल्कुल बड़ी आ लोकेशन यार मेरे को तो इसकी बाल के नी से प्यार हो गया मेरे तो सोच रोंड शिफ्ट करकि यह अपना रूम बना लिया जाए क्या कह आपके लिए बी क्या होता है हम तीन बैट लगा रहे हैं तो फ्रेंड्स कुछ यह था आज का मेरा व्लॉग आपने सब देखा हमने कैसे शिफ्ट किया अपको मैंने अपना रूम दिखाया अभी तो फिलाल उसमें बैट वगरे नहीं है एक ही बैट हमने लाया वह सिंगल बट डबल बैट हमने ओडर की है वो कल तक आज आएगा आपको नेक्स व्लॉग में बैट भी देखने को मिलेगा तो फ्लैट बिल्कुल खाली है तो आज का दिन हमें नीचे बिछागे ही सोना पड़ेगा तो आप सिंद्री दे सकते हैं पीछे कितनी बड़ी है और इस तर टूर दिखाया जाएगा एक बार पूरी सोसाइटी दिखाई जाएगी तो तब तक के लिए चलते हैं डिनर करते हैं तो मिलेंगे आप से नेक्स्ट व्लॉग में ओक गाइस थेंक्यू और वर्चिंग डेली उप्जावर्स